नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूटूब चैनल पर मैं आपका दोस्त फिर हाजुरु आपको स्वास्तेवर्दक जानकारी को लेकर आज हम बात करेंगे आम के पत्तों के बारे में आम के पत्ते मधुमे के रोग्यों के लिए और उच रख्ट चाप में एक राम बान इलाज माना जाता है दोस्तों यह विटामिन B, C, A से समरिद होती है आम का नाम सुनते ही हर किसी के में पानी आजाता है आम के स्वाद का हर कोई दिवाना होता है आपने आम के स्वास्ते लावों के बारे में तो सुना ही होगा लेकिन क्या आपको पत्ते ही बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द होती है जी हाँ आज हम आपको आम के पत्तों से होने वाले फाइदों के बारे में बताएंगे, आम के पत्ते मधुमे रोगयों के लिए रामबान इलाज माना जाता है, इसमें विटामिन C, विटामिन B, विटामिन A से होते हैं, इसके अलावा भी इसके कई पोश्क तब तो पाई जाते हैं, आम के पत्तों में शक्ति शाली अंटी अक्षिजेंट गुन होती है क्योंकि उनके पास फलेवर नाइड्स और फिनॉल की उच्छ मात्रा होती है तो यह जानते हैं आम के पत्तों से होने वाले इन रोगों के फाइदों के बारे में कैसे यूज करना है दोस्तों लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर भी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में लगए बेल आइकोन के जरूरत बादेना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके तो ही जानत पैथी और मधुमे रिट्टी और नोपैथी के इलाज में मदद करता है इस सुदेश्य के लिए आम के पत्तों की चाई बनाई जाती है जिसके सेवन से आप शुगर से चुटकार पा सकते हैं कैसे बिनानी चाई दोस्तों इसके लिए जान लीजिए आप इसके सेवन करके असानी से मधुमे टाइप 2 की बिमारी से चुटकार पा सकते हैं आम के पत्तों के अरक मधुमे की बिमारी का इलाज करने में काफि सहिक होता है ऐसा इसलिए क्योंकि आम के पत्ते शुगर को कम करने मदद करते हैं इसी उबाल कर आप खाली पेट सेवन करने से आपको काई फायदा होगा चाई बनाने के लिए आम के चार पत्तों को चोटे बरत्र में उबाल ले जब अबल जाए तो आप पत्तों को पानी से अलग कर लें और राद भर के लिए इस पानी को छोड़ दें सुबह उठकर इस पानी का सेवन करें दोस्तों उच रख्ते चाव को भी कम करता है यह यह पत्ते उच रख्ते चाव को कम करने मदद करते हैं क्योंकि इनमें रख्ते चाव को कम करने वाले गुन होते हैं वे रख्त भाईकाओं को मजबूत करने और वेरिकाज नसों के समस करते हैं तनाव को भी दूर करते हैं चिंता की कर्ण बेचैनी से पीडित लोगों के लिए आम के पत्ते कच्छा घ्रेलू उपाई प्रदाना करते हैं नहाने के पानी में दो से तिन गिलास आम के पत्तों से बनी चाई डालें इससे सुस्ति का इलाज होता है और श्रीत ताज मैसुस्त में होता है खांसी को भी दूर करते हैं आम के पत्ते सभी प्रकाड़ के इस वहसं में समस्यों के लिए अच्छे होते हैं यह विशेश रुपसे सर्दी ब्रोकाईट्स और अस्थमा से पीडित लोगों के लिए बहुत अप्योगी है थोड़ा शहद के साथ पानी में आम के पत्तों को उबाल कर काड़ा त्यार करें यह काड़ा पीने से खांसी को बढ़बावी ढण्रस से ठीक करने मदद मिलती है यह अवाज यह गल्ला बैठने का इलाज करने में मदद करते इने कान का dictionary करते हैं का दर्द का फी पर शान कर सकता है इस गेरलू उपाय को उपयोग करके आप कान दर्स से रहाद पा सकते हैं आम के पत्तों से निकाले जाने वाले का रस है एक चम्मच कान के दर्स से रहाद देता है रस का उपयोग करने से पहले रस को थोड़ा गरम कर लें तो दोस्तों यह थे आम के पत्तों के फाइदे आगे भी हम आपके लिए स्वास्तेवरतिक जानकारें को लेकर आते रहेंगे, इसके लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए, और साथ होने के बेल आइकोन के जरूरत दोपादेना, अब अपने दोस्त को इजाज़त दीजिए, फिर मिलते अगले वीडियों के नए टॉपिक के साथ, तब तक के ल समशकार, धन्यवाद.